राम लखन को जनकपुर में देखा जिवो निलम अरू सोना शोर गोर सावरो सलोना जिवो निलम अर सोना शोर गोर सावरो सलोना हम पर चलाए दियों तोना शोर गोर सावरो सलोना हम पर चलाए दियों टोना कि सोर गोर सावरो सलोना राम लखन को फुल बगिया में देखा राम लखन को फूल बगिया में देखा हाथन अजी हाथन लिए फुल दोना शोर गोर साबरों सलो हाथन लिए फुल दोना शोर गोर शाबरों सलो हम पर चलाए दिऊं लोना शोर गोर साबरों सलो हम पर चलाए दिऊं लोना शोर गोर साबरों सलो राम जी को देखे मैंने घुंगट शोर गोर शोर गोर शोर गोर साबरों सलो राम जी को देख मैंने घुंगट शोर गोर शोर गोर साबरों सलो हम पर चलाए दियों लोना शोर गोर साबरों सलो हम पर चलाए दिऊं लोर शोर गोर साबरों सलो कर दो कर दो कर दो कर दो कि बोलिये परमपुजशी स्वामी जी महाराज की हम सब का परम स्वभाग्य है कि परमपुजशी स्वामी जी महाराज आज हम भक्तों के बीच में अपना पावन सानित हमें प्रदान कर रहे हैं मैं एक बड़ी विशिष्ट बात आप सब के बीच रखने जा रहा हूँ दो वर्षपूर मई 2010 में जब पुर्षट मास महसव राजस्थान की राजधानी जैपूर में आयोजित हुआ था तब जालरिय पीट के परमशेश्य परिवार श्री ओम परकाश जी पांगड परिवार ने श्री जालरिय पीट को अपनी पैतरक संपत्ती जो डीडवाना में वस्तित है वो सभी भक्तों की बीच में उस महसो के दौरान सादर समर्पित कर दी थी और उन्होंने पुझस्वामी जी महराज के उपर ही छोड़ दिया कि आप चाहें जैसे इसका पीट के लिए पीट के भक्तों के लिए सदुप्योग करें अब ये पुन्हे अउसर आया पुरश्वत्तमास महसो का जब आप और हम सब चित्रकूट के इस पावन दास हनुमान शीदर धाम में एकत्रित है और कल यानि 27 अगस्त को भारत वर्ष के विभिन प्रांतों से इस पीट के अनेक अनेक प्रमुक्षिश्यों ने दास हनुमान जे की क्रपा और परंपजे स्वामी जी महाराज के शीर चर्णों में बैट कर एक विचार रखा कि इस जालरिया पीट के मूल स्थान डीडवाना में जो ये बांगड परिवार द्वारा संपत्ती पीट को समर्पित की गई इसमें भी पीट के भक्तों के लिए पीट के होने वाले आयोजनों के लिए अनुस्थानों के लिए भगवदी कारियों के लिए कुछ भव्य निर्मान होना चाहिए और उन सब भक्तों ने अपने इस भावना को स्वामी जी महराज के शीचर्णों में प्रार्तना के रूप में रखा और उनसे ये प्रार्तना की कि आप इसकी आग्या प्रदान करें बंधों हम सब का ये परम सौभाग यह है कि हमारी स्पीट के मूल स्थान डीडवानक के इस प्रकल्प के लिए परम पुझे स्वामी जी महराज ने सबी भक्तों की अप्रारतना स्विकार करके ये आग्या प्रदान कर दी कि इस स्थान पर भी आप और हम भक्तों के लिए भगवान के कैंकरी के लिए एक अच्छा स्थान सुविधायुक्त स्थान बनेगा और इसमें भी सबसे बड़ी प्रसंता और हर्श की बात ये है कि पीट के ही कल से ही कई प्रमुख शिश्यों ने इस प्रकल्प के लिए अपने विशिष्ट सेवाएं देना और उसका संकल्प करना प्रारहम कर दिया है तो मैं आप सब के सम्मुख उन विशिष्ट सेवा प्रदान करने वाले और संकल्प करने वाले शिश के इस पीट के शिश्य परिवानों के नाम के आपके सामने घोशना कर रहोगी और उसमें सर प्रथम हमारे बाबु श्री लक्ष्मी वाज जी पांगड कॉलकत्ता आपने विशेष्ट सेवा के लिए इसमें अपना संकल केर के नाम दिया है इस क्रम में इसी विश्ष्ष्ट सेवा के क्रम में सुदर्शन के शाजी बगड़िया खुलकत्त शुरी महेशकुमार जी जाजू जैपूर और शुरी रादे शाम जी मोदानी परिवार जैपूर आप सभी ने इस प्रकल्प के लिए मुक्त हिर्दे से उदार मन से विशिष्ट सेवा देने का संकल्प किया है और पुझस्वामी जी महाराज के चड़नों में अपनी इस भावना को रख दिया है अब आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा ये जालिरिया मठ और हजारों हजारों की संख्या में आप और हम सब पूरे देश में निवास करने वाले भक्तगन और सब के मन में अपनी पीट के मूल स्थान डीडवाना जाने की हमेशा भावना रहती है तो वहाँ पे भव्य निर्मान होना चाहिए और इसके लिए कई भक्तों ने वहाँ पे कक्ष निर्मान की दश्टी से भी अपने नामों की यहाँ गोशना की है संकल किया है मैं उनके भी नाम आप सब के सम्मुक हाँ इस करम में एक विशिष्ट सेवा में श्री बाल किशन जी, रामन दाज जी, इनानी, रायचुर का भी नाम राप्त हुआ है इन सभी भक्तों के लिए जोरदार तालियों की गरगरहट से अभिनेंदन कीजिए अनेक कक्षों का निर्मान निश्ट रूप से वहाँ भी इस स्पीट के सदस्य भक्तों के लिए भगवान के कैंकरी के लिए आवशक्ता होगी उस करम में श्री वासुदेव जी, कौस्तुब जी, जाखेटिया, सांगली श्री श्री किशन जी, सीताराम जी, साड़ा, एहमद नगर श्री घंशाम जी, साड़ा, जो अमेरिका रवासी है श्री सत्य नरायन जी, संदीब जी, भूतुड़ा, इंदोर श्री दामुदर लाल जी, पुनमचन जी, मालू, नाकपुर श्री मतिपान कुमर जी, कृष्ण कुमार जी, लाखोटिया, नाकपुर श्री मुर्लीधर जी, पसारी, परिवार, इंदोर श्री जगननाज जी, गोविन जी, व्यास, करीम नगर श्री मुकंदाज जी, लड़ा, पुना श्री विजे कुमार जी, मजे जी, घौलकता श्री मति सीता देवी, रादेशाम जी, काबरा परिवार, मुंबई, इन सभी भक्तों ने, इस प्रकल्प भवियन प्रमान के लिए, अपनी भावना, अपने संकल्प निश्चित किये हैं, अपनी सेवाई देना प्रारम कर दिया है, मैं आप सबसे अनुरूद करूँगा कि एक बार जोरदार फिर सभी के लिए, क्योंकि अधिक मास में सब अधिक होना चाहिए, और यह अधिक हो रहा है, और हम सब भक्तों का सौभाग यह है, कि डीड़वाना जैसे हमारे इस्थान के लिए, एक बहुती सुंदर संकल्प, और इस क्रम में जो भी और भक्तगन भी यह दि कोई इस प्रकल्प से जुड़कर अपनी भावना रखना चाहते हैं, अपना संकल्प करना चाहते हैं, श्री विजय कुमार जी मर्दा, एहमद नगर करप्या तालियों से अभी नंदन कीजिए, यह नाम कल की ही बैठक हुई, कली की मंत्रणा का प्रतिफल है, श्री राज कुमार जी अगरवाल, भुना, यह पे नाम नोट कर लोगाएं, श्री जुगल के शोर्जी मारू परिवार, प्रवास्तो, हैदराबाद, कोटा, नेपाल, तो आप अपने नाम दे सकते हैं, क्योंकि यह हम सब जानते हैं, हम सब समझ सकते हैं, कि किस प्रकार हुझे स्वामी जी महराज के सतसंकल, आज यह चित्रकूट में फली भूत जहां जहां भी भगवान की ततिस्ठा, निर्माण, सब भग्तों को अच्छी प्रेणा और अच्छी संकल्ब से, यह सब हम सब की उपलब्दी है, और स्पीट का गौरव है, अब जैसा कि हम सब को विधित हैं, इतने सुंदर विशाल आयोजन, परमपुझे स्वामी जी मह नहराज केशी चड़नों की क्रपा से ही संपन हो रहा है, हम सब इसका निश्चित रूप से जरसा स्वादन कर रहे हैं, लाब ले रहे हैं, और अपने जीवन का कल्यान भी कर रहे हैं, क्योंकि राम कथा जन जन का कल्यान करेगी, यह भावना लेकर यह कथा हो रही है, उस अधिक संख्या में भक्तों ने नाम लिखाए हैं, और जितने बड़ी बात है, जितना बड़ा आयोजन है, जितनी बड़ी उपलब्दी है, जितनी बड़ी क्रपा है, वो हम जो अभिनंदन महराज का करेंगे, वो तो कुछ भी नहीं है उसके मकाबले, लेकिन आईए हम के बाईं और से क्रपिया प्रवेश करें, वहाँ पे हमारे समित्य कारिकरता, उनको एक पुझ्य स्वामी जी महराज के अभी नंदन के लिए शौल देंगे, वो क्रपिया शौल लेकर आएं, और अभी अभी हम ये निश्य कर रहे थे, कि यदि हम एक एक भक्त, एक एक शि पुझ्य स्री को शौल ओड़ाएंगे, और फिर प्रणाम करेंगे, तो हो सकता है, समय ज़्यादा लगे, तो स्वामी जी के ऐसी आग्या भी हुई है, तो शौल ओड़ाएं नहीं, प्रपिया चर्णों में धर दें, और प्रणाम करें, और आशिरवाद ग्रहन करें, और मंच के बाएं और से ही प्रस्थान करना उच्चित रहेगा, थोड़ा सा मैं चाहूंगा हमारी माताओं से, कि जो भकत अभी नंदन करने आ रहे हैं, उनके थोड़ा इस्थान ऐसा बना दें, कि वो वापस जाकर अपना उच्चित इस्थान फिर ग्रहन कर सकें, अब जगे ऐसी बना दें ताकि पुरुष्भक्टकन जहां से जा, कुछ थोड़ा सा, गैप ऐसा बना दें, मैं वहाँ भी गैप बनाना पड़े हैं, पुझेन से श्रीमतिस अरोज देवी बांगड, आनन जी बांगड का भी नाम इसी डिडवाना प्रकलक के लिए आया है, प्रप्य इनको नोट कर लें, मेरे स्वाइब, तो आईए पुझे श्री का अभी नंदन करें, हम सब की प्रातना स्विकार हुई, और प्रातना है तो हम करते ही रहेंगे, आगे भी, तो आईए इस अभी नंदन समारों का शुभारम करते हैं, और सबसे पहले स्क्रम में, शी जालरी अमठ बड़ा स्थान, डीडवाना से, पुझे स्वामी जी महाराज का अभी नंदन करने के लिए मैं साधरा मंतरित कर रहा हूँ, श्री लक्षमी निवाज जी बांगड सापको, और श्री बाबुलाल जी गोहल सापको कप्या पधारें, और पुझे श्री का श्री जालरी बड़ा व्यवस्थित और अनुशाशित अभी नंदन समारो ये रहेगा, आप भक्त गर्ण जिनका भी नाम उचारित किया जाए, क्रपिया वो क्रम से आते जाए, वो जी श्री का भी नंदन करें, अभी कथा का बहुती महत्पून भाग राम जी और फिर अनुवान चालिसा महापाथ आई ये दास अनुवान श्रीदर धाम देवस्थान की और से, चित्रकूट की और से, इसे मेरा नाम अंकित है, मैं मेरे अनुज राजिश मांधना से क्रपिया आपको जशी का भी नंदन करें इसे जालरिया पीट के दिव्यदेश रमा वैकुंट मंदिर पुशकर के और से भी अभी मैंने एक सिर्फ उचारित की और आप देख रहे हैं कि हमारे टीडवाना की इस स्पीट की विशिष्ट परंपरा जो भगवान जानकी नात के दिव्यदेश से अज़ेश के अभी नंदन के लिए ये सबी बोलेंगे जै जै श्री यतिराज फणिराज अवतार मनि प्रबल पाखंड तमो हरन भानो श्री रामा नुझ विजेई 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 श्री जानकी शपद पाद्म पराग प्रिंगम श्री श्री धरार्य चरन भुझ लग्नमोलिम् श्री देशिकार्य घनश्याम गुरुम् नामामा स्रिमत र्यद्वार्य पर्धिस्ठाबनाचार्य सर्वतंत्रस्वतंत्रवाय वैषन्ता आकृंटको blueberry स्रीमद्भगुतर्म शद्धांध्वत्चांड सारभौ में जगत्गुरु रामानुजाचार्य जार्या पीठा दिवती, श्री गरिश्या मार्यमादेश को संभावेना। श्रादे, रादे, रादे, रादे और अब इस शंकला में, जिस पावन पुन्यस्थान परमाद सब विराजित हैं, और इस पुशतमास महुस्व का सभी आनन दे रहे हैं, इसकी और से, श्री राजेश मांधना, रप्या पुजशे का अभी नंदन करें। महाराज, शिदास हनुमान जी महाराज की श्री रमा वैकुंट मंदिर उश्कर पुने श्री लक्षमिवाज जी मांगर साब से निवेदन हैं, श्री वैकुंट नाथ देवस्थान कॉलकटा की और से श्री विजे कुमार जी बांगर, वैकुंट नाथ देवस्थान कॉलकटा श्री विजे कुमार जी बांगर, श्री वेंकटेश देविस्थान नाकपूर से श्री गोविन साब जी शारडा रप्या पता रहे हैं श्री लक्ष्मनबाग देविस्थान पंडरपूर से श्री श्री किशन जी लाहोटी और लक्ष्मी नारहें जी भठकड श्री श्रीधर धाम हरित्वार की और से अभी नंदन करेंगे बाबु श्री रमेश जी बांगड श्री बाला जी मंदिर गुमाश्ता नगर इन दौर से श्री पुष्षतम जी पसारी और श्री ओम जी पसारी कर्पया पता रहे श्री रंगनाज जी ने आती भी कर्प्या पदार है श्री रंगनाज जी ने आती भी कर्प्या पदार है श्री सीताराम मंदिर शाजापुर से श्री सीताराम जी तिवारी और श्री लोयाज जी कर्प्या पदार है मेरा सबी वक्तों से निविदन है या तो तालियों से अभी नंदन करें या नारायन नाम संकिर्तन लेते रहे नारायना मध्यम मध्यम श्रीव और इस बीच हमारे पास रायचुर से श्री नत्मल जी ओंप्रकाश इनानी साथ का नाम आया है डीडवाना प्रकल्प के लिए संकल्प का बहुत बहुत धन्यवाद श्री बाबुलाल जी गोयल साथ का भी अजमेर से इसी क्रम में डीडवाना प्रकल्ब के लिए नाम आया है आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद श्री महालक्ष्मी मंदिर पूने से श्री राजकुमार जी अगरवाल रप्या पता रहे हैं श्री लक्ष्मी नारेंड मंदिर एहमद नगर से श्री शामसुंदर जी मदुसुदन जी और श्री निवाज जी सारड़ा साब रप्या पता रहे हैं अब जाने का करम तो यही रखे हैं श्री वेंकटेश देवस्थान बलारी से श्री सुरेश जी आगिवाल रप्या पता रहे हैं पता रहे हैं श्री वेंकटेश मंदेर आयोध्या से श्री भगवती प्रशाज जी पांडे यह थोड़ा रस्ता अगर हम यह चोड़ देंगे न तो यह भग लोग इस तरफ से वापस अपना इस्थान ग्रेंड कर लेंगे थोड़ा मार्क बना कया पैब यहां पर नहीं इदर से जाना होगा आजाएंगे आपको देख के नहीं आ रहे हैं श्री गोपाल कश्न मंदिर भिवंडी से श्री देव किशन जी करवा श्री राम मंदिर कोलारस से श्री गोपाल जी गौड श्री वेंकटेश मंदिर वरंगल से श्री रादिशाम जी जाखोटिया श्री मारवाडी हनुमान मंदीर करीम नगर से श्री केश्री मल जी करवा श्री लक्ष्मिनारयन मंदीर रायचूर से श्री नत्मल जी इनानी श्री संकट मोचन हनुमान मंदीर कोट पुटली से लालचन जी मोरिजा वाला परिवार पुलकत्ता संकिर्टन करते रहिए या फिर हनुमान चालिसा करिए श्री गुरु चरन सरोज रज श्री वेंकिटेश मंदिर इचल करन जी से श्री मदनलाल जी बोहरा और श्री नवनी जी कचोलिया श्री स्वेंव्यक विष्णु मंदिर रूपनगर नेपाल से श्री जितेन जी राठी श्री अजय जी मारू और श्री गट्टानी जी गट्टानी जी अजय जी मारू बाला जी मंदिर लासल गाउं से डॉक्टर श्री निवाज जी दायमा साथ श्री श्रीधर जन कल्यान ट्रस्ट डिडवाना के और से अभिनन्दन करेंगे श्री अनिराग जी जाजू और श्री संजय जी मोदानी करपया पदारे जब मैं नहीं बोनू तो आपके आवाज में थोड़ी बुलंदी आनी चाहिए करिवे को आत श्री सर्वजन हितेशी ट्रस्ट पॉलकता के और से श्री क्रशन प्रशाज जी सुदर्शन जी बगड़िया करपया पदारें श्री लट्टू गोपाल मंदिर डिडवाना के और से श्री किशन जी व्यास श्री किशन जी व्यास करपया लट्टू गोपाल मंदिर डिडवाना के और से पदारें श्री गोपाल मंदिर डिडवाना के और से श्री नंत किशोर जी जोशी एक स्वर में श्री बाला जी मंदिर माले गाउं के और से श्री ओम जी हेडा स्री संजय जी करवा और श्री वैभाव जी संजय जी करवा लंदन वाले और श्री वैभाव जी अमेरिका माले गाउं से श्री जालरिया जन्ट सेवा ट्रस्ट उज्जेन के और से श्री ओम प्रकाश जी पसारी और संदीब जी भूतड़ा श्री लक्ष्मी नारेन मंदिर चंद्रावति गंज श्री पुर्शत्तम जी श्री वीर हनुमान मंदिर जावत से श्री क्रश्न गुपाल जी मुच्छाल श्री राम मंदिर लक्ष्मन जूला से श्री सुदर्शन जी पकड़िया श्री राम मंदिर बेलगाओं के और से श्री मदन जी मोहता ये जाल्विया पीट के प्रमुख दिव्य देश इस्थानों के और से कुछ अमाराश्री का अभिनन जन हो रहा है और अब भक्तों के और से जो अभिनन जन होगा मैं उस क्रब में ये अभिनन जन का है या डीडवाना ये डीडवाना प्रकल्प के लिए फिर एक और नाम हमारे पास आये है श्री घंशाम जी संपत कुमार जी दरक नारायन पेट से जो जोड़दार तालियों सभी नंदन कीजिए आये अब हम शिश्रिगनों के और सभी नंदन की एकरम में सबसे पहले आमांतरित कर रहे हैं श्री भगवान दाजी मुझाल जावत श्री वल्लब जी नंद कुमार जी बांगड जैपुर श्री प्रकाश जी लक्षमिनारायन जी बांगड किशनगड श्री हरी नारायन जी ओंप्रकाश जी तोसनिवाल हैदराबाद हाँ, इस क्रम में मैं श्रमा चाहता हूँ, ये जो समीती, जिसने इस पूरे प्रकल्प को स्वामी जी महराज के निर्देशन और आग्या में रहे कर, ये फली भूत किया है, अपने समरपन भाव से, अपनी सेवाओं से, अपनी करतव इनिष्ठा से, उस समीती के में कुछ सेवा भावी, कारेकरताओं का आमंत्रित कर रहा हूँ, श्री श्रीधर महुस्तो समीती के और से, नवीन मांधना, सुरेश जी बांगर, हरी भाई जी तोशनिवाल, श्री हनुमान 40 महापाट का क्रम आपका जारी रहे, संजे जी करवा, लंदन, श्री श्री राम जी गौड, कोलारस, श्री सतिनारहें जी गट्टानी, नीमच, श्री पुर्ष्षत्तम जी मोदानी, जैपूर, डीडवाना की शंकला में फिर एक और हमारे श्री बद्रिलाल जी की शोड़ी काबरा डीडवाना प्रकल्प के लिए, बहुत-बहुत अभी नंद है में। अभी नंद है में। वे ही आए और सब बाकी सबसे भी मेरा निविदन है भक्तों से इस क्रम को बनाए रखें और मंच के दाईं और से क्रप्या वापस अपना स्थान ग्रहन करें बधार करें। और हम सब का भी परम सवभाग्य है कि हमारे बीच में आज एक अतिविशिस्ट बंधु विराजित हैं। मूर्थी शे इश्व सहय जी श्रिवास्तव मैं चाहूंगा कि वो भी कुझे स्वामी जी महराज के चड़नों में आकर आशिरवाद ग्रहन करें। कथा के प्राग्हम से आप विराजित हैं कथा श्रमन कर रहें। क्रप्याओं को साथ लेकर पढ़ारें। सबकी एक साथ चल रहे हैं नुमान चालीसा। बढ़ा आवाज आनी चाहिए। सिद्ध जगत उजियारा। हाँ क्रप्या क्रम बनाए रखी है। आदर्णिय जस्सा पधार रहे हैं शेश्व साहे जी श्रिवास्तवा। श्री दामो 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 दा से रतनलाल जी दाइमा अमरावत्ती शिरामानर जी राठी अधोनी शिशामसंदर जी हेडा बेल गाउं किशन सिंग जी शर्मा कोटा हरी किशन जी सुवाश्च जी जाजू जहीराबाद श्रीनिवाज जी लक्ष्मिनिवाज जी काबरा हैदराबाद करपिया करम बनाए रख से लक्षन सीता सहित एदय बसां सुर्भू बल्दासनुमान जी महाराज की फिर अगला क्रम श्री गुरु चरह जिनका नाम बोला जा रहा है वो क्रम से आते रहे बिलकुल बिलकुल नहीं सही चल रहा है बस स्थान इस तरसे श्री किशन गोपाल जी नंगोपाल जी सोमानी हैदराबाद श्री लक्ष्मिनारायन जी उर्मिला भाई जी मूनुला इंदोर श्री कैलाज जी मालपानी दिल्ली श्री कपूर चन जी मनीश कुमार जी जैपूर श्री गोविन जी राधा भाई सोमानी इंदोर श्री रादारमन जी किशन गुपाल जी सोनी तराना राम सरूप जी हेडा अमरावती रमेश कुमार जी शर्मा दुर्ग प्रेम सुख जी लखोटिया किशंगड श्री नारेंदाज जी मारू सूरत श्रीमती यशोदा देवी जी मारू सूरत श्री ओम प्रकाश जी मारू सूरत निर्मला देवी जी मारू सूरत मंकट लाल जी भरत कुमार जी धूत गुलेद गुड श्री भगवान दाज जी बियानी बेरसिया श्री राज कुमार जी पत्मा देवी जी बजाज कोलकाता गोविन जी मुंदला हैद्राबाद, श्री किशन जी बजाज हैद्राबाद, श्री बद्री लाल जी नागोरी कोटा, श्री ओम प्रगाशी पारिक कोटा, श्री बाबु लाल जी सोनी डीडवाना, गीता देवी जानकी लाल जी सोनी डीडवाना, गीता देवी गुलाब जी सोनी डीडवाना बहुत बड़ाई तुम मम प्रिय भरता हैं सम्हाई सुशिला देवी जी प्रिज महुंजी तिवारी डीडवाना जग्दिस प्रशाज जी देवेंद्र कुमार जी ओलारस गोविन जी काबरा राजबिराज मेपाल राजाराम जी साडरा दिल्ली रमेश जी भगवान दासी जाजू माले गाउं सुरेश जी भगवान दासी जाजू माले गाउं समीर जी रमेश जी जाजू माले गाउं सूरज जी सुरेश जी जाजू माले गाउं सुरेश जी हरीबल जी काबरा हैदराबाद मदु सुदन जी जुगल किश्वल जी मारू पुना अजे जी भगवांदाज जी तापडिया पुना कपिल जी दावलाल जी मोहता नासिक महीला ससंग मंडल डीडवाना महीला ससंग मंडल कर नाम आया जरहनुमार 40 अक्रम जड़ा जोर से दुवारे तुमर जी विजय कुमार जी डागा, कोटा, मुरारी लाल जी मंगल, पुना, रामकिशन जी तोष्णिवाल, दिल्ली, सत्य नरायन जी गोविंदाल जी राठी, विकाराबाद, ओम प्रकाश जी, गोविंदाल जी लाहोटी, बैरसिया, प्रकाश चन जी, विपिन पॉलारस, पंकजी भांगडिया, बेटमा, लक्षमी कान जी, बंशीलाल जी, सोमानी, सोलापुर, देवी प्रशाज जी, मुर्लीधर जी, सिंगानिया, सोलापुर, विजे कुमार जी, किशोर जी, कासट, कल्यान, चरंजीलाल जी साफ कचोलिया, भवानी मंडि, मेरे उचारन में, मेरे नाम लेने में कहीं कोई आदर में कमी रह जाए, तो कृपय अश्रमा कीजिएगा, सभी के लिए साथ, मेरा विशेश आदर के साथ, आववान है, स्री सुरेश चन जी, शरत कुमार जी, काक, अब लिश्ट की एक कौपी थानल भी हो गई? अब लिश्ट की एक कावला भी हो गई? विख बने तक लोगे देखा दिवाद गालज होने गए है अभी लिट भी है अभी लिट वी यभी अबिनंदन के कर दो अब लोगे अपने लिज्टर्च में है श्री किशन जी लाहोटी, सोलापुर, श्री राजेश जी सोमानी, इंदोर, श्री भगवान दाज जी प्रेलाद दाज जी सोनी, वरंगल, श्री रादेशाम जी चौबे, कोलारस, श्री रूपनारेन जी जहवर, उज्जेन, श्री लक्ष्मिनारेन मंदिर वरंगल की और से श्री शाम जी जाखेटिया, श्री पुर्षत्तम जी बाहेती हैदराबाद, सत्त नारेन जी तोतला हैदराबाद, किशन गुपाल जी मनियार हैदराबाद, राम निवास जी, राजेंदर जी बोहरा, इचल करन जी, इचल करन बाला जी सिवा मंदल की और से भी अभिनांदन है करपिया पदारें शे कल्यान मन जी दिनेश कुमार जी डॉम्बी वली शे मानक्चन जी करवा गुंटकल शे देवकरन जी गोविन जी मालपानी सेडम शे हनुमान दास जी ब्रिजगोपाल जी लाहोटी सेडम शे जैनारायन जी ब्रिजगोपाल जी जवर सिकंद्राबाद शे जैनारायन जी शामसंदर जी सारडा इचलकरन जी शे गोविन बल्लप जी चौबे कोलारस शे रादा किशन जी वर्मा कोलारस शे मति जोती हरी किशन जी हेडा पाली Vijaykumar Ji Sajdeva Shupuri Natmanji Ramakishan Ji Tiwari Rai Chur Purushottam Ji Asawa Kagaj Nagar जालरिया मंदिल डीडवाना की महिला मंदल की और से भी अभिनन्दन हो रहा है डीडवाना की महिला मंदल सा संग मंदल डीडवाना अगमेटाए है यह कि अप्राइब जोगी आप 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 आपकल ए दे अप इसे ही हारी नारेंजी ओंप्रकाश यह तौशनिवाल है त्रपत यह अनाम आया है फिर डीडवाना प्रकल्प के लिए रपयातारियों से भीनंदन करिए यह बीच में एक रम ये भी चल रहा है जो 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 आजाएगा नाम नहीं वो रावल इखना भूल गया तो चला गया खेदार जी अगरवाल दीधाना श्री रमेश चंजी लाहोटी मंच्रियाल श्री घंशाम जी दरक नारायन पेट श्री देव किशन जी करवा भिवन्डी श्री भागीरज जी सुनील कुमार जी इनानी रायचूर श्री रामनिवास जी अगरवाल खोट पुतली श्री किशन जी अगरवाल बरतनवाले खोट पुतली श्री लक्ष्मी नारायन जी डोडिया करीम नगर श्री श्री शाम सुंदर जी मंत्री भिवंडी श्री रामपाल जी रिन्वा मंचरियाल श्री प्रेम नारायन जी ओम प्रकाश जी भूत्रा देवास श्री घंशाम जी लक्ष्मिनारायन जी जाजू गुलेदगर श्री बाबुलाल जी विमलकुमार जी कोलारस श्री पुर्शतम जी कासट जालावार श्र नसीराबाद, श्री राम गुपाल जी लाहोटी, मंचरियाल, वीर हनुमान मंदिर के और से हो गया, श्री कृष्ण गुपाल जी मुच्छाल, जावद, रतलाम नगर के महापौर, श्री शेलेंग जी डागा, श्री कपिल जी खंडेलवाल, धरा जिला कोटा, श्री विजय ज खंडेलवाल, चंदरावती गंच, श्री सुरेज जी काबरा, मुंबई, श् Ormprakash जी मुकुन जी राठी, राय चुर, श्री घंशाम जी राठी, लालाजी, गोदावरी इखनी, श्री बाला प्रशाज जी राठी, गोदावरी इखनी, श्री शिवरतं जी इनानी, आप भी ति विजै जी बांगर सुसनेव श्रेश जी बिर्ला ठाना ज्राजेन जी सोमानी संगमनेव श्री गोपाल जी सोनलाइव भठड़ गुलेत गुल जी Armraकाश जी ब्यानी उझेन ओम नारहैं जी मदन गोपाल जिलोया महभूबाबाद शिप पुर्शत्म जिशार्डा नाकपुर सुख होई यह पड़ हनुमान चली सा ओए से दिसा की गोरी सा आवाज आनी चाहिए हरी चेरा कीजे ना अब इसी क्रम में शिश्यु कुमार जी अगरवाल कोलकत्ता शिश्य संतोष जी अंजु जी भूतड़ा कोलकत्ता शिरमेश कुमार जी बांगर दिल्ली श्री बाला जी मित्र मंडल जो बड़ी सुंदर गोष्टी प्रशाद वित्रण के सेवा में समर्पित हैं इंदौर श्री कालूराम जी अगरवाल कोलकत्ता शिरमेश किशन जी मोहता कोलकत्ता शिरमेश जी बगड़िया कोलकत्ता शिरमेश जी चौरशिय इंदौर इश्वरलाल जी महेश्वरी कोटा, श्री जग्तिश जी, श्री कांता जी कालानी नीमच, श्री अशोग जी अगरवाल, टाटा नगर, श्री कमल किशोर जी शर्मा, कोलकता, डॉक्टर स्री पुर्शत्म जी पालडिवाल, नागपुर, श्री विनोज जी बांगड, कोलकता, श्री रतनलाल जी बजाज भंडारा श्री कमल किशोर जी श्री राम जी भलीका इंदोर श्री रागवेंद्र जी महता कॉलकत्ता श्री अनिल जी महता कॉलकत्ता बीद्वाना की नभीन प्रकल्प की सेवा में फिर एक और हमारे भक्त वैकुंट वात्सी भगवान दाजी रामचंजी जाजू वैकुंट वात्सी श्रीमती यश्वदर भाही जाजू की पुनिस्प्रती में श्री रमेश जी सुरेशी जाजू माले गाओं बहुत बहुत धन्यवाद साथ लिखते जाना है सजीवन लखन जी आई श्री रगुवीर हरशियोर लाई अपना ये महापार्ट चल रहा है जो बोलेगा उसी के सवाल आख होएंगे श्री शाम सुंदर जी सुनिल कुमार जी करवा गुंटकल श्री संपत कुमार जी देवी किशन जी इनानी रायचूर श्री बाल किशन जी भली का इंदोर श्री शीदर धाम महिला मंदल इंदोर एक और महिला मंदल है इंदोर से टेविकिषन जी, किशन गोपाल जी, इनानी, रायचूर। लक्षपिनारैंजी, भट्टा, पंडर्पुर। टे रमेश जी, सोधानी, बिना गुंज। टे गिरधर गोपाल जी, अगरवाल, अजमेर। शी सत्यनारें जी करवा मुंबई, शीवरतन जी कावरा नाकपुर, शीनिवास जी राजकोपाल जी परतानी तांदूर, तांदूर ये दक्षिन दक्षिन, जीगुल किशोर जी मुंदार्दा एहमदाबाद, शी रामनुजदास जी जानकिवल्लप जी मारू नेपाल, शी हर शी प्रशाज जी रंचोडदास जी मारू मुंबई, शी ब्रिज महन जी गिर्दर जी मारू माले गाओ, शी लक्ष्मी निवास जी वासुदेव जी मारू कोटा, शी जुगल कुशोर जी दामदर्दास जी मारू कोटा, शी राजमल जी सिंगल, शी राम दालमिल वाले कोल श्रिमूल चंजी राजाराम जी लाहोटी ये क्या इलकल ये भी को जग इलकल मेरे से तुरुटी हो सकती है दक्षिन के कुछ शेरों के नाम में डॉक्टर शाम सुंदर जी रतनलाल जी शर्मा नागपुर महिलाओं के आवास तो आ रही है पुर्शों के नहीं आ रही है राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन खल पावे चारों जुग है परसिद्ध जगत साधु संत के डॉक्टर शाम सुंदर जी रतनलाल जी शर्मा नागपुर श्री मुर्लिधर जी पसारी परिवार इंदौर श्री आतित्य जी मालानी सिकंद्रबाद श्री पुर्शत्म जी पसारी इंदौर श्री रामेश्वर जी अम्रावत्ती श्री रादेशाम जी सुमिल कुमार जी मोधानी जैपुर श्री आनन जी सुमानी अजमेर श्री लगपत राज जी कित्ती थाना श्री राजिंदर राज जी सिंगल कोलारस श्री मनोज जी बंसल शिपुरी श्री राजमल जी सिंगल कोलारस कृपा करो गुरु देव की नाई जो सत बार छूटए ही बंदी महासुख होई जो यह पड़ हनुमान चली सा होई शिद्धिस शिद्वार का दास जी वसंद कुमार जी मारू यह कहां के हैं भी यह प्रकाश जी गिर्धारी लाल जी लाहोटी इलकल शिद्धिस जी रगुवंशी जी बागुलिया जगे हैं शिरी गोपाल जी शर्मा डीडवाना शिरी नाराइंदास जी भलीका इंदौर शिरी सुरेश कुमार जी बांगड कलकत्ता शिरी विजय कुमार जी बांगड इंदौर शिरी ब्रह्म सरूप जी जाजी अजेन शिरी मनमहन जी मल कोलकत्ता शिरी अमरतलाल जी जाइसवाल चंडरवती गंच शिरी मदुसुदन जी रामरतन जी राठी इंदौर शिरी शाशिकान जी महश्वरी ग्वालियर शी रमेश नारेंजी गट्टानी भोपाल शी राम किशोर जी पदम नारेंजी शारदा रायचूर शी राम नारेंजी अश्रकुमार जी करवा रायचूर लेलिया शी कवारिलाल जी नंद किशोर जी इनानी रायचूर श्री नत्मल जी ओम प्रकाश जी इनानी रायचूर श्री कमल किशोर जी रंगनाज जी धूत रायचूर श्री रादेशाम जी प्रदिप कुमार जी अगरवाल कोलकता श्री राम गुपाल जी गंशाम जी अगरवाल कोलकता श्री दामुदर दास जी विजे कुमार जी राठी कोटा ओम प्रकाश जी शर्मा चंद्रावति गंज श्री डुंगर मल जी नारेंदास जी इनानी रायचूर श्री ओम प्रकाश जी दिलिप कुमार जी चांडक रायचूर श्री गोरी शंकर जी अमिज जी गटानी नेपाल बट्टर पडिवार गोरे गाउं मंबई श्री भोला राम जी साफ कलकत्ता श्री कमल कशोर जी रामनुजदास जी शारडा बेलारी श्री श्रीमाज जी सुरेश जी इनानी रायचुर श्री कविश लक्ष्मिनारैन जी मारू सूरत श्री महोर लाल जी साफ काबरा नेपाल तुम उपकार राम मिलाय राज पद दीनं तुमरो मंत्र श्री गोपाल कृष्मिन जी गुडवाला पोलारस जल धी लांगी गए अच्रज नाही दुरगम काज जगत के लेते जोगम अनुग्र है जिनों ने भी नाम दिये है इस अभी नंदन के लिए उनके नाम इस लिस्ट में आज चुके हैं करपिया वो लोग दुबारा पड़्ची न दे अभी तत्काल में जिनों ने अपने नाम दिये हैं वह कारेले में वो कोई नाम यह आ रहे हैं तो हमने उचारीत करेंगे करम में श्री विश्नुकुमार जी गोयल यह लखवाश कहरें लखवास लखवासा है कि अध्या पोला रस्ते श्री कर्थ रशाज जी एड्वोकेट साब श्री गोपाल जी दामोदर जी जाजू इचलकरन जी श्री पशूप पती जी सुबेदी नेपाल श्री लक्ष्मिनाराएं जी उप्रकाश जी मुंदादा मंच्रियाल श्री गोविन जी बांगड सुसनेर श्री राजेन जी लक्ष्मिनाराएं जी बजाज सुसनेर श्री रामानुच जी इनानी रायचूर श्री दामोदर दास जी ग श्री मुकुन्दास जी पुर्षत्तम जी लड़ा पुना सो शान्ता जी पुर्षत्तम जी तापडिया सोलापुर सो पुषपा जी जहमर सोलापुर श्री रामवतार जी शिवरतन जी जाकोटिया माले गाउं श्री मोहनलाल जी महेश्वरी इंदोर श्री क्रिश्न कुमार जी महेश्वरी एंदाबाद श्री अशोक सिंग जी रागवन शी लुकवासा श्री राजेश जी लखोटिया नागपुर श्री सत्य नारायन जी संदीब जी भूतुडा इंदौर बांगर नगर रामयान मंडल गोरे गाउं केलाज द YOUR श्रीत संदीब हुआ श्री किलाज जी सिंगोडिया और शीवरान जी घलाल बांगर नगर रामयान मंडल के और से गोरे गाउं के और से स्वामी जी महाराज का Präsident वशाला आयो जशन् jём हुओ था श्रीमत भागवत का और रामयान मंडल उसमें बहुत ही सेवा भाव से जुड़ा उस आयोजन में शी योगिंद्र कुमार जी श्रोती कोलारस शी किशन जी मुंदादा कोटा शी जैप्रकाश जी भागिरत जी दरगड घाटुंदुर शी किशुरी लाल जी हरी किशन जी सोनी सोलापूर शी रमेश जी रामरतन जी सोनी सोलापूर शी रामनुच जी राजकुमार जी काबरा बार्शी शी जुगल किशोर जी मुतिलाल जी सोमानी बार्शी शी रमेश चंद्र जी बाहेती भोपाल और शी विठ्थल दाज जी शारदा भोपाल जै हनुमान ग्यान गुन सागर जै कपीशति हूं लोग यह हम स्वामी जी महराज की उस आग्या कहीं पालना कर रहे हैं कि हमें रोज नौ हनुमान चालीसा सामुई कुरूप से करनी है सवा लक्ष अपना लक्ष लेकर और यह स्क्रम के आगे देखते हैं श्री आमंतित कर रहे हैं श्री प्रमुत कुमार जी विनुत कुमार जी भारगव लुकवासा श्राम भरोसे जी सदाया कोलारस श्री जगतंबे प्रशाद जी व्यास कोलारस श्री लक्षमिनारायन जी संगीता जी मोदानी जैपूर श्री नारायन दाज जी शामसंदर जी इनानी रायचूर श्री भगवान दाज जी श्री गोपाल जी इनानी रायचूर श्री अजे जी, रेखा जी, बंग, बल्लारी, श्रीमती इंदू जी, बसंजी, जवर, गाजियाबाद, श्रीमती सुशिला देवी और श्री नंद कुशोर जी, मालपानी, जैपुर, डॉक्टर राकेश जी, गौर, इंदौर, लक्ष्मी नारायन, ससंग मंडल, एहमद नग करीब करीब सभी दिवी देशों के ससंग मंडल के और से भी, मुझे स्वामी जी माराज का भी नंदन हो रहा है, जैसा मुझे इसमें सूची में नाम देखने से लग रहा है श्री विश्नुकान जी, हेडा, इचलकरन जी, श्री गिर्धारी लाल जी, वैंकटेश जी, इनानी, रायचूर, श्री कंचन जी, भंडारी, सूरत, श्री गोविन जी, कलंत्री, रायचूर, श्री रंगनाज जी, न्याती, धामनोत, श्री हरिनारायन जी, वासुदेव ज जवर रायचूर श्री बावुलाल जी गोयल अजमेर खंडेलवार विप्र हितकारी समिती के और से जो प्रतिन दीगन है उत्रेप्याएं श्रीमति इंद्रा मुरारी जी साबू सूरत सुशील रामनिवाज जी खंडेलवाल धूलिया श्री रंगलाल जी शर्मा कानपुर, श्री भक्त वस्तल बाला जी लासल गाउं, श्री विठल दाज जी चंदरकान जी सोनी पनवेल, श्री कान जी प्रकाश चंदर जी मूंदुडा मुंबई, श्री चंदरकान जी पुरनमल जी मूंदुडा थाने, श्री रूपाराम जी द डीडवाना के हमारे विदायक महोदे के और से भी अभी नंदन हो रहा है और उनके प्रतिनदी गरूप में आ रहे हैं श्री गजेन जी गांधी क्रप्या वो उजशिक अभी नंदन करें श्राम प्रशाद जी मांगिलाल जी भांगडिया सोलापुर से सुशील जी सार्डा ए नहीं पढ़ने में दक्षिन के बहुत से गाओं शहर ऐसे हैं जिनके नाम पहली बार पढ़ने में आ रहे हैं रुपरान जी डूडी विदायक जो है जीडवाने के लई सब आगे सुची में और पर हैं अभी नंदन के श्रंक्रा में कुछ और अभी सुची प्राप्त जी फाय उसमें सरस्वती देवी जी हरीजी बांगर वीडवाना श्रीरा जीराजेज थी खंडिल वाल छंडर अवचि कंश लिक धूडिल गण शी महेज जी खंडेल वाल चंडर не जो आज और श्री शीर सागर जी अगरवाल चंडर वथिघंच अभी नंदन के अलग दे रहे न? श्री भगवान दाज जी रामनिवाज जी भूब रायचूर श्री शीनिवाज जी भूब रायचूर श्री रगुनाज जी भूब रायचूर श्री रतनलाल जी भूब रायचूर श्री राज गोपाल जी बल्दवा, हैदराबाद श्रिमाहेज जी जाजू, जैपूर, शुशील कुमार जी, रेनवा, मंच्रियाल, शुरेज जी, मंच्रियाल, शुरेज जी मैं नाम ठीक से नहीं पड़ पा रहा हूँ, श्रसाफ लिखते हैं, डाक्टर और के गोड़ का नाम आ गया, बालाजी नहीं अभी मैंने उचारित याएं, यह आपने जिनने नाम पहले लिखाए हैं, जग्दीश जी, रिणवा, स्वलापूर नाम उचारित हो गया, पधारें, श्रस्री ब्रिज मोहन जी, हेडा, जोधपूर, श्री द्वारकादाजी, अभीनव जी कर्वा, गुंटकल, श्री काशापूर हनुमान मंदिर, गुंटकल, कमला देभी जी, कर्वा, कॉलकत्ा, अभिनंदन के संकला में, श्री मनोच जी, भारगाव गोलारास, श्री हरी र जी रामसर्व जी मुंदुड़ा करीम नगर शी शंकरलाल जी बंकटलाल जी वर्मा जगे कोंसी यह राम राय चुट हाँ यह नाम में फिर शी लक्षमी नवाज जी मितले शी मारू मकराना शी ओम प्रकाश जी भाउनलाल जी जोशी बेल गाउं शी सत्यनाराय जी लाहोटी करीम नगर शी रामचंदर जी प्रभुराम जी कछावा डीडवाना शी सत्यनाराय जी पुनमचंजी मारू वेदा पल्ली शी तुलसी राम जी हलवाई डीडवाना श्री हिरालाल जी, पराग जी, जाजू, माले गाउं श्री भामरीलाल जी, गोविन जी, पसारी, हैदराबाद श्री राजाराम जी, अनिल कुमार जी, इनानी कौन सा बात है, धर्माबाद वो हैदराबाद काई जो पार्ट है रमोजी श्रीप बिरिज मोहन जी साबू दिल्ली मैंने पूरा ध्यान रखा है वैसे तो नाम उच्चारन करने में यदि मेरे उच्चारन में कमी रह गई हो या आपके श्रवन में कोई कमी रह गई हो तो क्रपया इस बात को ध्यान में रखते हुए कि आपने इस सेवा में अपना नाम लिखाया है जो भी रह गई हो क्रपया जरूर पधारे उसारी लिश्काप एक साथ कर लिजिए और इस कर्म में मेरे पास गीडवाना की सेवा के लिए जो नाम आये थे मैंने उच्चारन कर दिये थे इसमें श्रमेज जी सुरेज जी जाजू मालेगाउं श्री हरीनारेन जी उम्परकाश जी तोष्णिवाल हैदराबाद श्री बद्रिलाल जी किशोर जी काबरा और राय चूर से श्री नत्मल जी उम्परकाश जी इनानी और पूना के श्राजकुमार जी अगरवाल बर्जमान जी साबु दिल्ली मैंने भी आम अंत्रत किया पर पदारें साबु जी श्री घंशाम जी संपत्कुमार जी दरक नायराइन पेट ये डीडवाना प्रकल्प के लिए जो संकल्प कर रहे हैं सेवा दे रहे हैं ये अभिनंदन हम सभी के और से हो रहा है और विशेशकर जो भक्त हनुमान 40ा स्वामी जी की महराज की आग्या से महापाट के रूप में जो हमने प्रारम किया 24 तारीक से एक लक्षे लेकर कि सवालाख हनुमान 40ा हरे एक भक्त के मुक्ष से हो जाएगी कैसे होगी सुनेगा हजारों की संखिया में भक्त करेंगे तो सब की सवाला कानुमान चालिसा होगी विजे जी राज़े श्री भरतिया विजे कुमार जी राज़े श्री भरतिया कोलकटा विजे कुमार जी राज़े श्री भरतिया कैलकटा आप सभी स्वामी जी महाराज का शाल्द और अभिनंदन कर रहे हैं और आशिरवार करेंड कर रहे है उन्हीं की अहेतु की क्रपा से ये दिव्य प्रसंग उपस्थित हुआ है कि चित्रकूट में दास हनुमान जी की सन्नीधी में ये आयोजन हो रहा है ये बीडवाना का है क अभिनंदन के क्रप में और नाम आये हैं बाला प्रशाज जी उर्मिला जी सोनी बेगम पली रामनुज जी राम प्रशाज जी इनानी मुंबई दीपक जी चंपकलाल जी अगरवाल नवापुर जगनाज जी गोविन जी व्यास करिम नगर अशोग जी रादेशाम जी पलो और भोपाल और तुलसी राम जी जहवर परवस्तर से बहुत अधिक संख्या में आज भक्त गणों के दर्शन लाप हम सबको हो रहे हैं आपस में भी और पुझ्य स्वामी जी महाराज की क्रपा से सबको आशिरवाद मिल रहा है सबको उनके अभिनंदन का गौरो प्रांथ हो रहा है कि श्रीमति पुष्पा जी राम बिहर इलाल जी शर्मा जैपुर से क्रप्या जो भी नाम आ रहे हैं वो एक विदिवत प्रक्रिया है समीति के मात्यम से आवे अभी एलिस्ट कहां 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 आप कहां से हैं बोल दिया मैंने हाँ रामा नुज्य राम प्रशाद जी है नानी मंबई नहीं अभी नंदर जिद्वाना क्या लगए कौन सी आवरती चल रही है नौवी ओहो तो पहले दिन की भी पूर्ती हो जाएगी आज को कि 24 से प्रारम करी थी जय कपीशति हूं लोग को जागर अभी हम भी आपने जो सम्मान के और दातुनों मांदी करसे किया है पोटा एलम के तुरफ से क्या है अभी यतेजी वो वो यतेजी वो आप उसको कागल उसको पास है रभुजी के पास ये ये डीडवाना के लिए रमेश जी सुरेश जी जाजू अभी नंदन की शंक्रा में अब आएंगे शी राज गोपाल जी बजाज हैद्राबाद एलन मांदन परिवार क्यों से अब रादा कृष्ण मंदिर कोटा जहां पर पुझे स्वामी जी महराज की आग्या से युरास स्वामी जी के श्री मुख से तीन बार शीमत भागवत कथा का युजन हुआ मंदिर समीति के अध्यक्ष दॉक्टर राकेशी अगरवाल करप्या पदारें और पुझे शी आशिरवात गरहन करें दॉक्टर राकेशी अगरवाल और शी रविंदर जी अगरवाल करप्या पदारें आशिरवात गरहन करें अभी हमें एक अभी नंदन बत्र सभी भक्तों के और से कि अंदन बुन बोला है और तो ऐसे लिएकर से आँ है में निखने में कमी रहे घुए होगे है इस नहीं रहा है तो पाल ज्ला इसक्राइबाँ आपके लिए कि डिर्निवास अजिए नाम राका वागे हुए प्राइबाई बात्र काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई सोई अमित जीवन फल पावे चारों जुग पर ताप तुम्हारा है परसित जगत उजियारा सादु संत के आपकी भी अनुमान चाली सा हो जाएगी बजाओ निदिके दाता असवर दीन जान की माता राम रसायन कि यह नाम प्रेट को लाओ लिखा दिया है यह दिद्वान प्रकल्प के लिए बीद्वान प्रकल्प के लिए श्री श्रीनिवास जी राजगोपाल जी परतानी तांडूर के और से भी सेवा का संकल्प हुआ है जोरदार तालियों से अभी नंदन यह आपका सिर्फा प्रकल्प के लिए श्रीमति भगवान देवी जी श्रीराम जी गौड गुड़ावाले कोलारस दिद्वान प्रकल्प के लिए आपका भी नाम है और श्रीराम अवतार जी खंडेलवाल गिरेडी जार खंड से यह अभी नंदन के लिए हैं क्रप्या पधार है यह अभी नंदन का है अभी नंदन और यह दूड़ान के लिए जियरा जियरा हुई है घ्यारा और चार अंद्रा हाब जूड़ा है अध्यार में करेंगे तो दस और चार हमने पहले करें सिफेंद हो दो हम चार और करेंगे तोン जह जो cette इस न तारीक थ हिनम जिस दिंग प्रारहम नहीं पुरी हो जाएगे क्रम जारू रखिए श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकर सुधार बरनहु रगवर्विमल जस जो दायक फल चार बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिर्यो पवन कुमार बलबुधि विद्या देहु मोही हरहु कलेश विकार जै हनुमान ग्यान गुन सागर जै का पीशति हुँ लोक उजागर राम दूत अतुलित बल धामा अंजनि पुत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रम बज रंगी कुमति निवार सुमति के संगी तंचन वरन विराज सुएसा कानन कुंडल हाथ वज्र ओधजा विराजे कांधे मूंज जने हूं शंकर सुवन के सरी नंदन तेज पताप महाजग बंदन सबकी आवाज आनी चाहिए ये सवा लक्ष का लक्ष तो शाहिद आज कल में पूरा हो जाएगा मचंदर जी के काज सवारे लाए सजीवन लखन जी आई श्री रगुवीर हरशी हुर लाए रगुपति कीमी बहुत बढ़ाई तुम मम प्रिय भरते ही समभाई दीडवना सेवा में शीरादा किशन जी देवेंदर कुमार जी लाहुटी मुंबई आपका भी सेवा का संकल्प हुआ है बहुत बहुत धन्यवाद हमें पूरा विश्वास है कि दीडवाना में भी ऐसा निर्मान होगा ऐसी व्योस्ता होगी ये जो भक्त सब यहाँ है ये सब एक बार ऐसी दीडवाना भी जाएंगे तुगम अनुग्रह तुम्रे देते राम दुआरे तुम रखवारे करें पूरा, क्यश्वास होगी इनके का जिसकल तुम साजा सोई अमित जीवन फल पावे चारों जुग पर ताप तुम्हारा है परसिद्ध जगत उजियारा कादू संत के तुम रखवारे सायन तुम्रे पासा सदा रभो रभ पति के दासा ओमरे नूँ में अमरे पूरे उसे भीड़त तुम्हारा की वोगत प्रास पर भावे प्रूद एूंद ए्याव एंध्याद भीड़त बावे उनके पार में रिच्प प्याद एंदीव्त प्रेप फूद एंध् झाल झाल हाँ कौन सा क्रम है 11 हाँ मैं आमंत्रित कर रहा हूँ रादक प्रिश्न मंदिर समीती कोटा की और से डॉक्टर राकेश जी अगरवार और शी रविंदर जी यह अभी नंदन के शंखलाब लगभक पूरी इसमें एक नाम हो रहा है श्री राम विलाज जी अश्रुकुमार जी वर्मा दौरन कल अंधर प्रदेश प्रप्या प्थारे अभी नंदन अको शंखले भी नहीं वर्माइव अभी नंदन पार को नो फिर्माइव न्माइव पं eclipse के पकों करेंढ आस्सरों messenger को अविस्टे पढ़कों मने वार को इमरूर पध्यरी असुर समाए लाए सजीवन लखन जियाए श्री रभू संपादिक ब्रह्मा दियो निसाठ सबसुख लहे तुमारी शर्ना तुम रक्षक का हूँ तो डर्मा आप पनते जिस हमार वो आपे आपते आपे दिद्वाना प्रकल्प के लिए एक और सेवाई है श्रीमती गोमती देवी भारगवा दन्यवाद बावाद सम्षमा करें बगड़िया श्रीमती गोमती देवी बगड़िया के और से रपे नाम भी दिर्वाना प्रकल्प के लिए जाए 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 हनुमान बुसाई रपा करो गुरु देव की नाई जो सत बार पाट कर कोई छूताई बंदी महासुक होई जो यह पड़ हनुमान चलीसा ओए सित्तिसा की गौरीसा तुल सीदास सबाहरी चेरा तीजे नाप दे महदेरा भवन थनै संकट हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित धैबसं सुरभू बोलदास अनुमान जी महाराज की आपने भी बारह किए बारह और चार हमने गठाप्रार में 16 तो हमारी वो 23 तारिक जो नहीं हो था ना पाट वह आज पूरा हो रहा है आज का भी हो रहा है अब हम सब के मन में है कि पुछिस्वामीजी महाराज का काश हम भी इस तरह से जा आई ये मैं अभीनंदन पत्र आप सबकी और से उसका वाचन करता हूँ और इसको समर्पित करने के लिए मैं आमंत्रित कर रहा हूँ शेश्रीदर महुस्व समिति के सभी समर्पित कारे करता हूँ को शेश्री नवीन मांधना के साथ नवीन मांधना और बाबू लक्षमिन वाजजी मांगर साथ पधारे और सभी का प्रतिन दित्व करते हूए सभी भक्तों का और समिति का प्रतिन दित्व करते हूए ये मुझे स्वामी जी महराज को हम समर्पित करेंगे आप सबके आगया से मैं इसका आप सबकी और से वाचन कर रहा हूँ उसमें कोई तुर्टी हो तो मुझे श्रमा कीजिएगा और मेरा सबी भक्तों से निवेदन भी है इस वाचन को करपया ध्यान से सुनिये और ये भावना कीजिए कि आप ही के और से ये भावना है महराज जी के चड़नों में हम सब समर्पित कर रहे है नवीन मांदना को करपया संदेश भेजें कि वो शिगरता से आ जाए श्री श्रीये नमह श्रीमते रामानुजाए नमह श्रीमते वेदान्त महादेशिकाए नमह श्रीमते बाल मुकंद महादेशिकाए नमह श्रीमते वीर राघव महादेशिकाय नमह श्रीमते श्री श्रीधर महादेशिकाय नमह लक्ष्मी नाथ समारंभाम नाथ यामुन मध्यमाम अस्मदाचार्य पर्यंताम वंदे गुरू परंपराम जानकी वल्लभारंभाम हरी राम पुरस्क्रताम वंदे लोक हित प्रदाम जालरिया परंपराम श्री वीर राघव दयाद्र क्रिपावतारं श्री जानकीश पदपत्म पराग भ्रिंगं श्री श्री धरार्य चरनाम लगन मौनिम श्री देशी कार्य घन शाम गुरुम नमाम श्रीमत वेदमार्ग प्रतिस्थापनाचार्य उभय वेदांत प्रवर्तकाचार्य सर्वतंत्र स्वतंत्र श्रीमत भगवदा मानुच सिध्धांत निर्धारन सार्व भौम सनातन धर्मुत धारक चक्रवर्ती श्री जालरिया मठ बड़ा इस्थान डीडवाना पुश्कर पीठादिश्वर जगत गुरू श्री रामानुजाचारिय अनन्त श्री सामलकरत श्री एक हजार आठ श्री स्वामी जी श्री घंशामाचारी जी महराज के पावंच चर्णार विंदो में श्री दास हनुमान दे श्रीतर कूट में प्रथम भात्रपद शुक्ल सस्थी सम्वत 209 से प्रथम भात्रपद शुक्ल पूर्णी में समध2009 तदनुसार दिनांक 23 अगस से 31 अगस 2012 तक आयोजित श्री पुर्ष्रत्म मास महसव के पावन अवसर पर श्री जालरिया मटके देश विदेश से आये हुए शिश्यगण, भक्तगण एवं शद्धालूँ द्वारा सादर समर्पित अभिनंदन पत्रम हे सत्प्रेरक्संत आज इस कलिकाल में जिस प्रकार से सामाजिक मान्यताओं का पतन हो रहा है ऐसी विकट परिस्थिती में भी आप समस्त मनुष्य सिप्रजाती को माता पिता, गुरुजन, बुजुर्ग, महीला, असहाय नर नारी की सेवा की और उन्मुक कराते हैं कर्तव्य बोथ कराते हैं विशेशकर श्री जालर्य मट के भक्त जनों को समय समय पर माता पिता के प्रती कर्तव्य का बोथ कराते हुए सन मार्क की और प्रेरित करते रहते हैं हे राष्ट्र प्रेरक विभूती आप में राष्ट्र प्रेम की भावना विलक्षन रूप से परिलक्षित होती है राष्ट्र हित में जो बात कहनी होती है वह आपने संकोच कह देते हैं राश्ट्रिय आपदा उपस्तित होने पर आप हम सब भक्तों को सैयोग हेतु प्रेरित करते रहते हैं हे ज्ञान के अजस्त्रोत आप प्राचीन एवं अर्वाचीन संस्कृतियों के संगम हैं आपके प्रवचन निर्मल वो बड़े ही सारगर्वित होते हैं वैशनों जन्तों तेने कहिए पीर पराई जाने रे को चरितार्थ करते हुए आपके द्वारा कई अन्शेत्र संस्कृत पाटशालाएं गोशालाएं धर्मशालाएं एवं अनेक बहुवित पारमार्थिक संस्थाओं का संचालन एवं निर्देशन होता है तथा आप श्री ध्वारा भक्त जन्नों को जन्नों पयोगी कारियों के संपादन हेतु निरंतर प्रेरीत किया जाता है ये वचनसिद्द परमयोगी शीजालरी अमठ दीडवाना के पुरवाचारियों की भाती आप भीरमयोगी एवं वचनसिद्द शंथ हैं जिससे आप हम सब लोग अच्छी तरह से सुपरीचित हैं आपके समय में श्री जालरियमट की कीरती पता का चतुर्दिक फैल रही है विभिन इस्थानों पर कथा भागवत यज्यानुस्थान श्री पुर्शुत्म मास के विशाल कारिक्रम कुम्ब शिविर देविस्थान निर्मान सहित आदी अनेक जनोपयोगी रस्नात्मक कारिय आप श्री के सानिद्य में संपन हुए वह हो रहे हैं श्री दास अनुमान जी की असीम अनुकंपा से इस दिव्य पुर्शुत्म मास महसों में भाग लेने का सौभाग्य आप नहीं हमें प्रदान किया है आपके सौयोग्य शिष्य वेदान्त मर्मग्य युवरास स्वामी जी श्री भुदेवाचारी जी महराज के मुखार विन से श्री राम कथा का अमरत रस्पान जो हम भक्तों ने प्रात किया है वह आपकी ही कपा प्रसाद का परिणाम है इस मंगल में प्रसंग पर हम सभी भक्त गण परमाराथ्य भगवान श्री जानकी वल्लब जी महराज एवं श्रीदास अनुमान जी महराज की पावन सन्निधी में आपके सूस्वास्त एवं दीरगायू जीवन की प्रारतना करते हुए आपके श्री चड़नों में स्वामिती एवं देश विदेश के समस्त शिष्षिगन श्रीदास हन्वान देवस्थान श्री श्रीदरधाम चित्रकूर मत्य प्रदेश शुब मिती प्रथम भात प्रत शुकल द्वादशी सम्वत 2019 मंगलवार दिनां 28 अगस्त 2012 कुल अपरम पुजशी स्वामी जी और से नवीन मांधना और हम सब भक्तों के और से बाबु लक्षमिन वाज जी बांगर पुजश स्वामी जी महराज को यह अभी नंदन पत्र भेट कर रहे हैं समर्पित कर रहे हैं आई हम सब मिलके जोड़दार तालियों के गड़गार से पुजशी का अभी नंदन करें ऐसे हम सब की और से अबिनंदन हुआ हम भगवान से प्राप्तना करते हैं बगवान जानके नाज जी के चड़नों में दासनमान जी के चड़नों में कि हमें ऐसे सुवस्थर भविष्य में भी पुझे स्वामी जी महाराज की क्रपा और प्रेहना से प्राप्त होते रहें यह हमारा और यह श्रंखला चल रही है डीडवाना के विशेश सेवा के क्रम में गोमति देवी जी जैसा भी महाराज क्या क्या है तो अब हम सब की लालसा है कि एसे चुभा उस्सफर पर जब महाराज ने क्रतार्त किया हम सब को अपने आशिरवात से हम उनके श्रीमुक्ष से उनके आशिरवच्जनों का अशासवादन करना चाते हैं प्रेडना लेना चाते हैं और उनसे प्रार्तना करते हैं कि अपने श्री मुख से अपने आशिर वचन निर्जरित करें परम पुझे स्वामी जी महाराज की जाए जान की नात भगवान की स्रिधासन मांजी महाराज की आज तो एकादसी तो नहीं है और ऐसे ही वैष्टों के एकादसी तो भईया डुपट खानी एकादसी है अभी तो नहीं हुई आवाज अभी तो देर हो गई है चलो प्रवचन संक्षित में करते हैं प्रवचन की जर्तनी गोष्टी की प्रसाद की जर्तनी जुभ्यन नबो भगवते रगुनंदना यस्टी जाने की प्रियतमाय खरांतकाय योगिंद्र भूजित पदां बुरुःत्वयाय संसार दुख शमनाय नमो नमस्ते अतुलितबरतामं हेमशेलाबतेहं दनुजवनक्रिशानं ज्यानिनामा ग्रगण्यं सकलगुन दिधानं बानरानां बदीशं रगुपति प्रियभक्तं वातजातं नमामें मनोयपम्मारुदत्टुनल्यवेकं कितेंध्रियं बुधिमतां परिष्टं वदात्नचंबानरजूत्तमुख्यं स्रीरामधुथं सरनं प्रपद्धे स्रीरामानुद्य देशिकस्ट्यट्रंगेश योगिंद्रयो स्रीमत् पुज्यकनापते शोशिल्याति दर्शनकुरु प्रक्षास्पतं स्रीमातस्रीमत्ष्यमत्भालं कुंधदेशिकवरं नित्यम् भदाशंख्ये, वंद्यम् शीगुरु वीरलागवा प्थधंतं प्रवध्यामहे, स्री जानकिष्वरपदाप्यतनं महांतं स्री बालतेशिकपदां भुजवरिंगराजं स्री वीररागवदयेक विप्रिधबोधं स्री शीधरार्यमनिशं गुरुमास्यामस्पत गुरुभ्यो नमाँ जानकर नात भगवान के एजन स्रिधासनमांगि महाराज की समुपस्तित भगबत भागवद गंग रिकार मात्रिशक्त यह अभिनंदन तो नरी महा पुरुषों का हमारे पूर्वा चारी गुरुमायराज का हम तो अभी नंदन के पात्र नहीं उन महा पुरुषों की कृपा का फल है कि आप इतना उंचे बैठा दिए संत कृपा करते हैं राम जी से मिलाते हैं जब गुरु कृपा करता है तो राम मिलावन हाव सासु जी कृपा करते तो दो नमर की तीजोरी की चाबी थोड़ी दे सकती है किन्तो संत कृपा करते हैं तो उन गुरु चरुणों की कृपा से आपको भी हमको भी ऐसे हनमान जी के राम जी के दर्सन हो रहे हैं इस प्रकार कित्र कोट में यह उन महा पुरुषों की कृपा देखोने संत लोग अपने आरदना सकती के द्वारा भगवत सकती के द्वारा जिस प्थर पर सिंदूर लगा देते हैं प्थर पर सिंदूर लगाते हैं वो प्थर में हनवान जी पदार जाते हैं वो संतों के तपस्या का प्रभाव उनका प्रभाव अमारे राम तो जब चार तिन चार वर्ष के थे तो दादा गुरु महराज की कृपा दृष्टी पड़ी बैया उस अवस्ता में दादी को कोई छोड़ना चाता है इंदो महराज तो ऐसे कृपालो होए दादा गुरु जी सोच लेते हैं वो करके रहते हाथ पर बांद के लाए थे मुझे देखो ने पांच चार वर्ष के बच्चे को बांद के लाए और उनकी कृपा प्रसादी है कि आप जैसे बुद्धिमान लोग भेट कर रहे हैं और सज़दा कर रहे हैं मेरे पास तागत नहीं तागत उन महापूर्श हो और एक बात बताओं यहां लक्ष्विन वाज जी वांगर बैठे हैं गोध के प्रसंग की टेम स्वामी जी महराज की आग्यार उनको कलकता पदार ना लिया किशी दूसरे को जाना निश्चितार महराज पदार ने आग्या देदी है एन को लेओ तो देख लो महराज की आग्या गुरुजी की आग्या कई लोग जरूर कहते हैं गुरुजी की आग्या क्याती हैं हम भी बुद्धीमान हैं, वग यह हैं कई गाओं में, कई प्रांतों में ऐसे भी होते हैं ठीक है, गुरो जी को भी पेड़ी उतारने वाले तो रहना चीं हमी जो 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 कुछ कहता हूँ, दासनमान जी के पूछ के ही कहता हूँ दासनमान जी के क्रपा ये उत्सव की गोविन जी ने वहाँ गोशना की थी येपूर के उत्सव में और वहाँ आपकी मुक्षे गोविन जी मांधनिया जी के मुक्षे निकल गया 108 ये हम तो 27 सोचते थे हनवान जी ने कितना 180 तक नाम दिया है मुझे पताता हनवान जी अपनी आप अभी जो डीड़वाना का प्रसंग चल रहा निर्मान का हमने किसी को बुला के नहीं हनवान जी अपनी आप आपको प्रेना देते हैं मत्व आपके गुरुस्तान में जाड़ु भुरी लगाने वाला चोटा सा केंकर है मालिक तो आप भक्त लोग हो ट्रश्टी तो आप लोग हो अमारा तो काम है कहिं कर ये करना और सास्त्र बोलता है गुरुम प्रकासे धीमान मंत्रम यत्यन गोपहेट भुत्यमान ब्यक्ति को अपने देश अपना संद्रदाय और अपने गुरु की अभिवर्द्धी करने चीए और गुरु जी ने जो मंत्र दिया उसको यतने पुर्वक जब करेट छिपा के रखे निधीर वो गुरु चब गुरु जी चावेट गुरु गोविंद दौव खड़े काके लागो पाए बलिहारी गुरु देव जी गोविंद यो बता मेरे गुरु मारा ऐसे महातपस्यु है जिनके नाम से कुछ भी काम सुरू करो आप नाम नहीं बना चीत्य आत्म नाम अर गुरु का नाम नहीं लेना चीजी शास्त्र बोलता है किन्त गुरु जी का नाम देज जो जो काम सुरू किया गया उस तो फोबारा पचीस हुआ भईया, अनन्त अनन्त भईया, स्री दर्भाम, जगे जगे, जगे जगे, मेरे गुरु मारा संत थे, मत तिक्रम बाज हूँ भईया, सच कहता हूँ, आप जैसे बुद्धी मानों को भी, आप क्या मुझे पेडी उतारों मा आपको सिसी में उतारों इसलिए कई मंदिरों के ट्रश्टी भीगड़ भी गए, ज्यादा संत थे इसलिए कष्ट भी होता है, संत कैसे, संत गंगास नान कर रहे थे, जब तक देखा एक जंगली, बिच्छु, मोटा, तकड़ा, नील, नदी में बैता जा रहा, दया आईरे, ये तो जूब संत ने देखा, इसको भार निकालों, जैसे पानी के साथ यो भार निकाला, बिच्छु ने काट दिया, अगर कारती तो दर्द वा, उसको छोड़ा, फिर वापिस बोले, गिर जाएगा, मर जाएगा, बहार कोलेज के लड़के खड़ेते, उन्होंने जोर से का, ए मात्मा, मुर्खी हो गया, पागल हो गया, बोले, क्यों भाई, बोले, तुम्हें मालुम नहीं ये काटता है, इसका जहर चबरा तुम्हा, बोले, मालुम है, बोले, फिर क्यों कर रहे हो तो बचा रहे है इसको, पंत कहते हैं, इस छोटे से बिच्छु का सुभाव ये है काटना, तो इतने बड़े का सुभाव कैसे छूट जाएगा भई, इस साधू का सुभाव तो साधू ही रहेगा, मेरे गुरु माराज तो ऐसे थे, कोई कैसा कितना कष्ट देवे तो इसका है तो कन थे, उन गुरु चर्णो की कृपा, दादा गुरु माराज की कृपा, क्या जितने तो स्रद्धा पुरवक्त, हनवान जी के छत्र चाया में बैठे हैं, देखो ने जिस भवन में बैठे हैं, हमने तो कृष्णा भाई को कहा भी नहीं, वही पीछे पड़ी, माराज, आप बनने दो, बनने दो, आपकी कृपा से बढ़ें, फिर चारू भाई ओडर में, बढ आगया करने क्या जूरत है, कोई कहता है, महाराज, कथा में क्या बेठ करूँ, मैं के भई, कृष्णा भाई को मैं काऊंगा तो मन नक्षवान में हो जाओंगा, वो तो मेरे से ज़्यादा कल्पना होती है, कावत है, गुरु दौरे में लगना हुनका क्या दे है, जब पांगर जी को और मान धने को आशिरवाद दिया हूँ देवना में, भही आशिरवाद तो सबको बरोबर ही दिया जाता है, आप वैसे बन के आजाओ, तो आपको वही आशिरवाद लग जाएगा, कोई जरुए नहीं धन से आवे है, तन मन धन ये सद्धा पूरवक, कर रहा हो, जिसके पास अर्थ नहीं हो सरीर से सेवा कर रहा है, दृष्टी पड़ जाता है, एक घर का आपके घर का यूधारन बताता हूँ, आज घर में, ग्रह वाली मालिकिन जो घर की मालिकी ने बुखार आ गई, तेज हो गई, हो सकता है, उस दिन वो बरतन जाडू ल हो पिस का टाइम, ब्रेक पास्टी नहीं हो अभी तक, टेवी जी कहती है, बुखार से तफड़यों, तीन चार बिगरी बुखार आ गई, अब बरतन तो माजो हूँ, थोड़े देर सच बताऊं क्या, आपके घर की बात बताता हूँ, थोड़े देर बाद वाद वो छोकरा भी जो डिस्को डांस में जा रहा हो का थे हूँ, ए ममी, मेरा टाइम हो गया, वानखेडी स्टेडिम जाना है, वहाँ जाना है, ममी की बुखार को कोई नहीं देख रहे है, बुले कर रही हूँ नहीं, बरतन माज रही हूँ, फिर भई आ घर की वो कोलेज में पढ़ने वा जञ आए, वे उसके साथ प्कनिक जाना है, वॉइ फैक, आप में से कोई होता हो तो मैं नहीं नहीं हो न, यह जे कहनी की बात होता है, सभी के होता होता हुआ अस्तो वो भी मम्मी की बुखार का ज्यान नहीं दे रही सब चिला रहे हैं उस मा को जिसको बुखार हो गई पत्नी पर चिला रहा है बेते उसे तब तक घर का वो सबसे छोटा बच्चा चाहिए तीन वरस का रहा होगा डहिरस का रहा होगा उसने मा की दसा देखी देखो समा परेश्य हो रहे हैं ओ तो एक मजीवी कटोरी रही होगी उसके हाथ में तो बड़ी ठाली आती नहीं मा के यहां से मजीवी कटोरी उठाई गिरते गिरते परते परते जाके रस्म रख़़़़गा मा से हो सकता है बेन का जूठा होगा एक पिता जी का जूठा होगा कोई कप तस्तरी देशी लिए होगी वो गिरते परते लाके मा के पास रख़़़गा उस मा का ध्यान अपने पती पर नहीं गया वो छोगरी पर नहीं गया बड़े लड़के पर नहीं गया उस छोटे से बच्चे पर गया जो मा के काम का सयोग कर रहा है मा के काम में सयोग कर रहा हमा ने उसे च्छाती से लगाया आनम लगाया देखो मेरे काम में अपनी तागत से मेरे काम में लगा है मा कई दृष्टी पड़ी ना उस पर गूम के पतिदेव को कहती है काम के न धाम के ढाय से रनाज के दिन बर खाना चीए क्या तुम पर दयान तुम को दयान नहीं आई मेरे पर ऐसे ही उस प्रभू की दृष्टी उस जीव पर परते जो अपनी तागत से भगवत केंकरी में लगा अपने तागत से लगा है कोई जारू लगा रहा होगा कोई पूछा लगा रहा होगा अभी भोत्षे का जो स्रीदर महुत्सों मंडली के जो है समीती के लोग कोई जूठी पत्तल उठा रहे है अब भया कोई को ने को हमारे अभी शेक तो जो है मामा जी के जूठी पत्तल मामा जी कहते हैं अभी यहां ससुर्जी नहीं हो आप तो उठाने वाले नहीं और वोई उठाता आप तो उठाता है वो संस्कार संस्कार वहां बोले ससुर्जी के दृष्टी से नहीं भच्ट के दृष्टी से वो दूसरे भक्ते कभी आये, बो नहीं नहीं आप, नहीं नहीं, शेवा है, और ऐसे समिती के लोग कर रहे हैं बाव, तो अपने आप अनमान जी के दृष्टी पड़ जाती है, यग्य में भगवान कृष्ण भी पादा रहे है, जिदृष्टे महराज नहीं यग्य रोपा, तो सब प्रतिक्षा करेते हैं, आये, आये, तो लोगों नहीं का रहे है, कृष्ण आये, बहुत देर चाहिए, आये, आते ही भगवान में पूछा, क्या क्या काम, भूले, आपको काम थोड़ी करना, आप तो बैठ के आगया करो, भूले, नहीं नहीं, इतने यग्य में काम करने आया हूं, बोले, आप क्या काम करोगे, आप तो बैठ करने, बोले, भाया, सब की पकर की, पकर की, चर्ण पादु काहीं उठाओ, भूले, वो काम, सबसे चोटा बोले, सबसे ज़्यादा पुन्य तो उसी में, और सब की जूठी पतल महीं उठाओंगा, महीं आप देवा कोई दूसरा कर रहा है, तो आपका फुन्य जा रहा है, देखो ने, एक तो सामने होता फुन्य, किसी ने कोई चीज बना ही नाम लिख दिया गया, जैसे पंखे की ताड़ी-ताड़ी पर लिखते हैं, तो भाया, हमारा अभी शेक कहता है, बोले, महराज, एक दिया गया, पंखे की तो यही नाम आगए, फिर वो वहाँ जाके आप खाते में देखो, किस फर्ग में हमारा नाम नहीं मिला, हमारा नहीं मिलने बना, वो तो नाम ही आओगे, अकर इतना बड़ा भवन दिना, मेरे को कहियों नहीं राई दी महराज, क्या नाम रखेंगे, थारश won, कि बताओ, कि कि शी नहीं कहा टूर जान रख दो महराज, कोई बात ने, लक्षमिनार जी रख दो भवन, जब खृच्वा बहु नहीं कोई नाम नहीं हे, कोई नाम नहीं, हमने तो अमने तो कुछ गया ही थी लगाए पीज जिऑ आएब लगान ने, बहु किरपा करें महाराज तो यह होता पुर्णी अब यह पुर्णी तो देखो आज इस भवन को देख करके ही तो ढीड़वाना के भक्ते लोग इतने भक्ता आये सवाने नितों और का शिरदर महुत्सव समीति रिये जो है समीति वाले बार बार नहीं महाराज दीड़वाने में ऑड़ा बनना ऐसा ही बनना ढहन अधिति पर्रक Feder आपके सुभ काम को देखर के दूसरे प्रेड़ना ले हमाराज पूसरे प्रेना लेरी है कि कृटा में मन जाता परता पहले भी गया हूं दो थिन भगत थे हो दो चार बड़ां पहले में ही ठेर दाता दूर वहीं भगाा और अब कृष्णा भाई ने तो कोटा जोड दिया, कोटा जोड दिया पूरा, और क्या गोश्ट ही होती थे अब जाने, और कितने छात्र दिक्षा लेते हैं, कितने छात्र भैष्टों बन जाते हैं, पीछे से पत्र भेजते हैं, हम जानता भी ने दिक्षा उतनी देर जाना पत्र बेचते हैं कि हमारे जीवन का स्वर्ण युग थाओ स्वामी जी से वहाँ दिक्षा होई हम बैष्टों बढ़े हमने सब दुर व्यसन त्यागे यहां भी अभी कई उत्साओं में ऐसे बठे हैं नाम लेके बुलाना ठीक नहीं हनवान जी के सामने सब व्यसन छोड़कर के सुखी हो गए गए वो व्यसन जो नहीं करना चीए खाना पीना वो बेक्ती कहता है मत कहूंगे महरा जो मत कहता हूं दस वर्स पहले आपके स्री चरणों में आया अपनी हनवान जी के सामने सपत दिराई और मैंने सराप अराप सब क्या है और आज बहुत सुखी हूँ उसके बाद मेरा ब्यापार इतना बड़ा तो आज ये के कुंड में जजमान होके बेठा जजमान है कही नहीं आये नहीं आप भेट ऐसी चीज़ करो जो आपको कश्ट दे रही हो निकालो ने भाग लोग तिर्थ जाते हैं कहीं बोले चावल छोड़ दिये मैंने बही चावल ने क्या पराद किया था कहीं गुटका चुटका छोड़ो ने कहीं गाली करो छोड़ो ने कहीं लड़ाई जगड़ा करना छोड़ो तब तो कुछ छोड़ा अस्तो आप चित्रकूट आये हो और भक्तलोग अपनी श्रद्धा से जीडवाना कि उसमें लगे भई आपकी इच्छा हम तो कोई आज्या नहीं देखते हैं आप अपनी श्वरूप के अनुसार आओ आओ आपकी इच्छा कई लोग अभी बहार से आये हैं अमेरिका का भी बच्चा आया है यहीं अनुवान जी किर्पा से गया लंदन से भी आया बच्चा यह कि में बठी है जिद्दी करके बठी हैं पर नेपाल के भी कई लोग देश भी देश के आज टेलिया से भी आगए हूंगे आ रहे हैं सब चाते हैं मराज कोई आज़ा करो मेरे कमरे में आके एकांज मराज उस्तों में कोई विशिष्ट सेवा बोले मैं का क्या बोले सारी तो बुकिंग है क्या करूं बोले आज़ से लेलो एका टेस्ट में डाल देता हूँ बोलो आज़े विचा करूं flop गूरु हुने सब थ्रष्ट करती रहती है हमारे को कोई बेट ने करता हमारे को एक पैसा ही नहीं देता हमको कूं देता है वो तो झालरिया मठा कू देता है उस पद पर रहने पर नक वो पद पर उसके उस टश्ट की उस देश की हमारे फीट की संपत्ती है हमारी कोई नहीं है रह मग उसमें लिप्स भी नहीं हूँ सब टश्टी जानते हैं कहीं भी उस सव करो वोई जानते हैं वोई करते हैं और संपत्य नहीं बाबाजी तो सादानन रती, सादानन खाती है, आप की तरह मालतार में मिलताहमा, जदादा गुरुजी की सेवा में रहा हूं, बचपन सही, और ऐसा ही रहना की, तेल सुभाव जरूर है मेरा हूं, सभाव मेरे गुरुजी के तरह बोला बाला नहीं हूं, तो बहुत कष्ट पाई मेरे गुरु जी कहता हूने ट्रश्टी बेटे ने उनको तो वैसा ही गुरु चीह है कि ट्रश्टी बोले महाराग आपको नमत के यह तो हमसे पुछू बहुत आपके कमरे में इतने आत्मियों को बोजन क्यों कराया गुरु जी आवे तो बोजन क्यों कराते हैं आपने उनको छोड़ दिया आप भोजन करने लगे तो पाप लगता है इसलिए प्राय ये निवस्ता करने से ये सब जुड़े हैं ये बच्चे सारे जुड़े हैं ऐसे जुड़े लेना मैं भी गुरु द्वारा का केंकरी हूं पीट का केंकरी हूं आप भी उस केंकरी में आपके सहयोग से जीरवाना भी बनेगा अभी तो कहीं की कही प्राटन हनुमान जी जब स्वर बोलते हैं तभी स्विक्रत होता है यहां एक बार की बात बताओं चमतकार बता दूँ तेटीस वर्स तक जिसको संतान नहीं हुई हनुमान जी के सामने दोख लगा ही नारियर बंदा 34 वर्स होते ही लड़का हो अब्याव के तेटीस वर्स बात और फि हनुमान जी के इंखड़ा किया दास हनुमान के प्राटना करी साल 15 महीने बाद उनके भी लाला होगी यह तो यह लाला भी देते हैं तो धन भी देते हैं कई यग्ये में ऐसे जज़वान बैठे हैं जो शाहिद 5-7 वर्स पहले इस्टिपी नहीं कि और हनुमान जी के पास अनुमान जी ने उनके क्यों सुने एलन परिवारी जानता हनुमान जी ने क्यों सुने कि आप अपने तागत से आएं अपनी तागत से आएं प्रिश्ना भाई वैसे भगतते बहुत हैं तो बुद्ध्यमानि भी पूरी रखती है सब वेटा वोग को बेटा के संकल्प करा ऍदार और Weалась उसको भुलाओ, फिर मामाजी को भी बुलाओ, आओ बस तुकर करो ये, बhrugवान का चैंकरी करना, ये फुद्धिमानी है, कि हनुआन झीका दे तो अपने अप हो गया अपनी तागत से आजाओ किसी के भी पाः बस आपका काम हनमान जी कर देते हैं फिर भूल भी जाओे तो वो जाने भूल गए तो हनमान जी का दोस्त नहीं कई लोग प्रतिसद बांगते हैं हनमान जी बोले कोई बात नहीं मेरे को लेना है तो पहले तेरे को देखे लेऊंगा तो यह यही खेल यह दास अनमान कई वार ऐसे बच्चे है महाराज मतो तीन वार सिये में फेलो गया मन नहीं देऊंगा परिक्षा मैंने का नहीं जिसकी मा माश्टर नहीं है यह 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 कुण में जज्मान है वो बच्चा मास्टर नहीं है महाराज समझाओ हनमान जी के सामने लेगे भई अपके अपके देना ते सो प्रफेसे आज लाखों रुप्या महीना कमाता है और यह यह में जज्मान ब्रहमन गुलो यह बुले महाराज हनमान जी करते है हनमान जी बुद्धी देते हैं बुद्धी मताम बरिष्टम बुद्धी मताम बरिष्टम ऐसा कोई बुद्धी मान नहीं जो हनमान जी और ऐसा कोई बल साली नहीं जो हनमान जी के पास बल है कोई दूसरा नहीं हूं अनौ जी के वियर तो राम जी कहते हैं बरतभाई कपिस्य उरह नहीं हमनाई तै हजितो दूसाखी समपत्ति सिता जी का हम भजी नहीं किया हूं हनौन जी क्या नहीं करते हैं बिभीशन की सरनागर्थी कराई जिस बिभीशन के लिए सब ने विरोध कर दिया पालमी की रामायन में कहते हैं गुप्त चरों ने पकड़ लिया बोले रावन का भाई आया जा सुना लक्ष्ण जिट्टम तमा गए ताल सुग्रीव कहता है जेल में डाल दो मिटिंग चल रही थी भगवान भगवान ने कहते को विचार करो अब विचार करें को सुग्रीव सेनापती है लक्ष्ण भाई है और साब विरोध कर रहे हैं तब तक दूर बेटे हनवान जी से बोले रहे हनवान को पुछो हनवान जी कहते है महराज मेरे को तो ये कश्ट है जीव आपके सरन में खड़ा रहा आप मिटिंग कर रहे हो आप में इन से पूछते हो ये लक्ष्मन जी और ये शुग्रीव जी ये क्या जाने विबिशन क्या है अगर विबिशन नहीं होते तो मासीता के दर्शन मुझे नहीं हो पाते और आप उसके विशे में ये विचन्तन कर रहे हैं भगवान ने का आनयम हरी सुष्टा लाओ लाओ जल्दी लाओ हनुमान जी कर दिए हनुमान जी राम जी से मिलाते हैं चित्रकूट में तो प्रसंग है सब जानते हैं यहाँ यदि कोई भक्ती पूर्वत शद्दा पूरोग नियम पूरोग रहता है तो हनुमान जी राम जी से मिलाते हैं यह आपको ऐसे मिला रहे हैं मैं गुरुचरणों के शेवा में उनी सुक्तिरा सिमया कोई जगे नहीं मिली थी स्थान तो जालविया मटका था किन्टो कई ऐस समाजिक पत्वों ने कबजे कर रखेते हैं जैसे हो बरतन भी साल लेके आए रोज सामान लाते प्रसाद बनाते चाँ स्वामी जे महराण ने इख्या जाइर किरे तु बाहर यात्रा कर मेरे को यहां छोड़ दे फिर यहां बंडारा करेंगे और इस मंदिर का जिरनोदार करेंगे महराज अस्वस्तर जटेमन का महाजाज आपको छोड़ना आज वो महराज की बात गुरु महराज की बात बंडारा करेंगे जिरनोदार होगा बच्ते लोग आते हैं, तो उनके कारण बन बना है, वो महापुरुष वहाँ दिपे ते भगवान की यहां बेटे हैं, वो जो संकल्प कर लेते तो परिपुर्ण होता है, वो दा है, यह करे गुरु महाराज, नाम दे दो श्रीधार, सब काम हो जाएगा, जीरापुरे गाउ शेड़ जी ने का महाराज, यह यह, तुम चर्ष्ट का स्टर्ष्ट का नाम ता मूदरा शेड़ ती बच्टो, यूराज की पहले कता हुई शेड़ जी महाराज, जीर, उन्होंने होल में करी, गाउं में सारे में देना पड़ा, लोड़ी स्पी कारण तेरी बिजन, सारे गाउं में लगा, वह आनंदा है, बोले महाराज, इतने लाग देता हूं और यह जमीन देता हूं, मैंने किसने मांगे, बोले मंदिर, मैं का मंदिर आप बनाओगे, यहां करोड़ों लगेंगे, और मैं रुप्या नहीं लेंगा, रुप्या उपर मैं लेंगा, आपकी इसे पुछा, बहुत बुद्धी मान दे हो, आज भी बुद्धी मताम, वैसा तो बुद्धी मान मिलता भी नहीं है, मैंने का कब दिक्षा होई, तो मेरे गुरु माराज का नहीं हुआ ही माराज, तो मैंने नाम लिका, श्रीदर ज्यान प्रकास पारमा थी, उस छोटे गा में दो बार उस्वा स्रीदर मौत्सर समय, कहीं जो है, गुरु जी का नाम आगे किया, ट्रस्ट में भी गुरु जी का नाम आवे किया, उस सब हो गया, करते हैं वो गुरु माराज कृपा है, आप पर भी उन गुरु चरून की ऐसी कृपा बनी रवे इन शब्दों के साथ प्रिमन नाराहिं, प्रिमन नाराहिं, जरूर आपके ब्यवस्ता में जरूर कम ही होगी, किन्दो मेरे को हनुमान जी ने आगया दी, गुविन जीर सम्मान धने चाहते थे महराज, आपके विशिष्ट भक्तों के लिए तला रखें, कुछ कमरें वहां रख दें, नाम भी या दो चार बांगडर सुदर से नित्या दिया, मैंने का देखो भई, मेरे तो सारे विशिष्टा है, दो चार को ठेरा दोगे तो दूसरा गला दबाएंगे, हां ये भक्त बड़े विचितर होते हैं, बोले उनको ऐसा ठेरा दिया, हमको नहीं ठेरा या ये ठेरा दिया, तो मैंने का हमकारा संकल पैसा बोलता है, सब भगवान को अरपन करीब वस्तु है किन तो उत्सव तक, मेरे पर अभी ऐसा कोई दुखी नाराज नहीं होए, इसलिए क्यों मैं एक को ठेरा हूंगा तो सो नाराज होंगे, शेवा तो करेंगे नहीं करेंगे नाराज जरूर ह जिन्दगी भार, वहां नहीं थिया, तो मैं किसको ठेरा हूं किसको नहीं ठेरा हूं भार को, इसलिए मेरी ये इच्छा है कि उत्सव तक बांदने परिवार के लोग, उनके संबंदी ने, बड़ी मुस्किल जिमानी कृष्णा बज़, इसलिए मान लो या उत्सव तक, उ पेट कर दिया, ट्रस्ट में बना, मेरे बस के बात नहीं सच कहता हूं, ये रिपेरिंग करना और इसका ये चलाना, दो लाग रुपया मही ना खर्च करूं और फिर मेरे तो बाली उत्र जाए, बाबा जी तो तुम्भा फेरी करके गोश्टी प्रसाथ चलाते हैं, सही बा रिए, दादा गुर माराज कहते हैं, है तो हम मंगते ही, सही बात कहते हैं, मैं मांगने वाले हैं, कोई लाग मांगता है, कोई एक दो रुपया मांगता है, हमारे बस की बात में, इतना बड़ा, जैसे कलकता मंदीर, कुशकर मंदीर, स्वामी जी माराज ने उसमें बांग लोगों का बही हमारी आग्या रहे गुए चलाना हमारे बस की बात में हम तो दो जगे जगे गुंते हैं नागपुर भी त्रश्ची लोगी चलाते हैं इंदोर में भी त्रश्ची लोगी चलाते हैं सब आग्या रहती है बात किंतों चलाने हमारे बसकी बात ने ये भी चलाना इसलिए भाई कहते हैं कि इसको ये गोविंजी आगी हमान लेना चलाने चलाने का मेनिमेंट आपके और तो सब स्थान जब आप कोई नाम ही नहीं लग रहे हो चाती ही नहीं हो स्थान के संपत्य कें तो चलाने से ये चल जाएगा अच्छा चलेगा और सुविदा होगी फिर गुरु जी का नाम तो होगा और आपका भी पूर्ण बढ़ेगा वो शेवा लगती रहेगी मैं तो अभी छोड़ दिया तो मोर नासता तो बहुत अच्छा किंदू पैर देखता तो पता चले वैसी मेरी स्थित्पी है हमारे बस की बात मान गए न भी जी आओ आओ लो कव महराज की आग्या मुसाथ को लाएग हाँ बोलो बोलो कुछ माइक पर बोलना आता ही नहीं है लेकिन फिर भी गुरुजी के आग्या हुई है हम ये बात का विश्वास हमारे गुरुचरणों को गुरुजी को दिलाना चाहते हैं कि इस भवन को बहुत सुचारू रूप से हमारे सभी जो कारेकरता जो अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक निर्ने करके एक उप समिती बनाके इसको चलाएंगे और एक विवस्थिक रूप से इसको आप सब को उपलत कराया जाएगा जिसकी शिक्र ही आपको एक वेबसाइट के थूँ और जालरिया संदेश के थूँ पूरी कार्य प्रणाली बता दी जाएगी कि ये भवन अभी इसमें कई काम बाकी हैं हम उसको पहले संपादित कर लें आदरनी राजेश भाई सब की जो टीम है वो उसको पूरा करके अभी हमें सोप नहीं पाईए कई कमिया है वो पूरी हो जाए और फिर उसको हम आपको गुरुजी को विश्वास दिलाते है और पूरी जालरिया पीट को विश्वास दिलाते है कि आप सब को यहां बहुत आनन्द आएगा बहुत अच्छी तरीके से इसका संचालन किया जाएगा जैश्री मना राएं अब कथा के प्रसंग में भी भगवान का प्राकट्य तो हुआ है भगवान का विवाह होवे और हमारे भी पुर्शुत्रमास महुस्वों में कल कल्यान उस्थव का प्रसंग है भगवान के विवहा उस्थव काई है तो भगवान की इच्छा ऐसी है कि कथा प्रसंग में भगवान का विवहा का लावे और कल्यान उस्थव का भी आनंध हम सब कल जो शाम का प्रसंग रहेगा और उस रंकला में कल प्रातह अर्चना के उप्रांत सैस्त्र कल्षा विशेक का उस्तव रहेगा और कल साएं को भगवान के दिविवा उस्तव का प्रसंग रहेगा कथा में भी खाकुर जी का ब्याव होगा राम जी का ब्याव होगा चारों भीयाव का ब्याव होगा और उदर कल्यान महुस्साओ के हम से बानन देंगे तो यही हम तो रोजी सोच रहे हैं भगवान कब आएंगे ब्या कब होगा लेकिन अब भगवान तो अपनी इच्छा से तो कल की सूचना मेंने आपको पहले भी दी और उसी संक्ला में परसु भी बड़े अच्छा यूजन है आज प्रातर रामर्चा का कारिक्रम हुआ परसु भगवान के फूल बंगला और चपन भोग महुस्व है परसु साइकाल और 31 तारीक को जब ये कथा विश्राम होगी वो प्रातर काल सुबह का सत्र रहेगा उसके बाद इस्थानिय विद्व जनों का संतमानमाओं का सम्मान होगा और पूरा चित्रकूट हम सब आमंत्रित करेंगे चित्रकूट के सबी तपस्वी, मुनी, सादू, संत, इत्यादी उन सब को मामंत्रित करेंगे और शेदर धामियां पधारेंगे और भंधारा होगा महाप्रशा करेंगे जैसे विजब बाबु कहरा है जैसे एक शंखला रहती है जैसे लाड़े की वो होती न पीठी वीठी उसको तैयार कर लेते हैं अच्छा इस तरह से एक हजार सहस्तर करशा अभिशेख विबिन जलों से और नदियों के और कूपों के और फल और ये और बहुत सारी जब आप देखेंगे तो बहुत आनंद आएगा तो सुबह अभिशेख का समय आरती अर्चना के उपरांत जैसे हमने आज किया गोस्टी लेंगे अभिशेख में सब बैठेंगे और जो भी उसमें जजमान गण है वो भी समय की पालना करें और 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 भी कोई नाम देना चाहते हैं तो समीती को दे दे और शाम को तीन बज़े का वही क्रम पहले भजन हनुमान चालीसा और फिर कथा कथा में भगवान का व्याओ और अभी हनुमान चालीसा दो हमारी आज की हैं एक हनुमान चालीसा ज़रा दुर्दगति से करें और फिर अंतिम हमारा जो यहां का क्रम है पहले भगवान जानकिनाथ के आरती बाबु बदा है आरती इसमें है आप अपने स्थानबर बिराजे रहें अभी बिराजे रहें करका करके ऐसी आग्या हुई वैसे विवाहा का प्रसंग आज औरने का लग रहा था लेकिन अब ठाकुर जी के इच्छा की नेकर पहले अच्छे तयार होएंगे फिर विवाहा होईगा जै जानकी नाथा ओम जै जानकी नाथा ओम जै श्री प्रगुना था दोकर जोड़े विनावा हो प्रभु मेरी सुनो बाता ओम जै जानकी नाथा तुम रगो नाथ हमारे प्राण पिता माता तुम हो सजन संगाती तुम हो सजन संगाती अक्ति मुपी दाता ओम ये जानकी नाथा चौरासी प्रभु बंद छोड़ाओं मेटूं यमत्रासा निश दिन हरी मुहिराखों अपने संग साथा ओम जै जानकी नह था तुम प्राम लक्ष्मन भरत शत्रुगन संग चारो ब्राता प्रभु संग चारो ब्राता जगमग जोती विराजे जगमग जोती विराजे शोभाती भारी कौं ये जानकी नाथा अनुमक दाद वजावत निवर ठिमकाता प्रभु निवर ठिमकाता सुवरन थाल आरती सुवरन थाल आरती करत कोशल्या माता ये जनकी नाथा प्रीत मुपट कर धनुष विराजे शोभाती भारी तेरी सोभाती भारी मनी राम दरशन की मनी राम दरशन की पल पल बली हारी ओ जे जनकी नाथा राम क्रेपाल दयाखर बोले उपकारी बेहरी हमने बताओ ये प्रवुक हमने बताओ सिता राम जी धनुष धारी ओ ये जनकी नाथा ग्रम्हा विश्व सदाशिव नार दरशी गाता सब नार दिरशी गाता तुल सिदास जी की बिनती सुन लो रघुना नाथा ओम्हे जनकी नाथा ओम्हे जनकी नाथा ओम्हे शी रघुना था दोकर जोडे बिना बहु तभु मेरी सुनो बाताओ ओम्हे जनकी नाथा ओम्हे पोशल्या माता ओम्हे जायो प्रता ओम्हे जनकी नाथा ओम्हे जनकी नाथा ओम्हे जनकी नाथा प्रिया जडी महे चरियाथ याद ओम आदिक आप्याय विद्महें तिभ्यचरिता यदी मही तन्नो रामायन प्रचोत याद नाना सुवंद्य पुष्पानिय अधा काल अध्वानिच पुष्पांजल्य मयाजत्त ग्रिहान परमेश्वरमंद्र पुष्पांजल्यम समर्पयामी बोलिस्री राम कथा की कीजे स्री जान की नाद भगवान कीजे स्रीदास अनमान जी महाराज कीजे परम पुझे स्री स्वामी जी महाराज कीजे पुझे स्री अवरास्वामी जी महाराज कीजे आज के आनंद कीजे था बर्नहु रगवर विमल जसे जो दायक फल चार बुद्धी हीन तन जानिके सुम्र्यों पवन कुमार बलगुद्धि विध्या देऊं मोही हरों कलेश विकार जय हनुमान ग्यान गुन सागर जय का पीशति उलोक उजागर राम दूख अतुलित बलधामा अन्जनि पत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रमबज रंगी पुमति निवार सुमति केम कंचन वरन विराज सुदे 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 सुद्धान न कुंदल कुच्चत केश हाथवज बधजा विराज कांदे मौंज जने मूसाज चंकर सोन के सरी नंत तेज बताप महाजबुए वित्यावान गुनियत चातुर रामकाज गर्वेकोवा रभुचरित सुनिवेको रसिया खनसी तामन बसिया रूपदर सिय दिखावा विकड़ रूपदर लंक जरावा फीम रूपदर असर रामचन जिगे काज सवारे लाए सजीवन लखन चियाए श्री रभुवीर हर श भाई सेहस बजन तुम रोचस गावे असकै श्रीपति गंध लगावे सनकातिक ब्रह्माति को निशा नारद सार रुसाइद येसा यम कुबेर दिक पाल जहाते कभी कोवित कैस कगे कहाते तुम उकार सुक्रीवई की नाराम विलाए राजपत दीना तुम रो मंत्र भीशन लंके शुर्वे सब जग जाना चुंसा है सियो जन परवान लीनियो ताई मधर भल जानों प्रभु मुत्रिका बेली वुखमाई ही जलादि रादि में अधर नाई गुर्गब काज जगत के जेते सुगम अरुंगरत वरे दे राम गुवारे तुम रतारे उतना ग्या बिल पैसारे सब सुग रहे तुम्हारी शर्ना तुम्रत शक्का हों को डर्ना आपन तेज समारो आपे दीनों लोक हाकते कापे भूत पिसाच नकट नहीं आवे वहावीर जम नाम सुनावे नाशे रोग हले सब पीरा जबत निरत तरहनमत वीरा सकट ते हनुमान चुगाए मटक चारों बचन ध्यान जो लाए सब रापत पस्वी राज तिल के काज सकंगम साजा और मरोरस जो कोई आवे सोई अमिज जी वनफल बावे चारों पुग परता तुम्हारा मैं पर सित जगतु जी आयरा सार संत के असर्ड कंदन राम गुलारे अस्ट सित नो निदी के बाता राम रखायर तुम्हरे पासा सदार हो रगुपत के दाशा तुम्हरे भजन राम जी गभावे जनम जनम के तुख विसरावे अत्काल रगुबर बुल जाई जाहतन हरी वक्त कहाई और देवता चित्तर धरई हनमत सही सर गुस्प जरई हिंकट गटे विटे सब वीरा जोस अज हमारे क्रम में सत्रा वृत्ति हो गई कितनी बड़ी